पे अब यहाँ पर फोकस करेंगे क्योंकि हल्की सी प्रॉफिट टेकिंग वहाँ पर भी है। किशोर, कैसे देखते हैं आप जो हमने रिसेंट रनअप देखा था कॉपर, एल्यूमिनियम, जिंक में, क्या यहाँ पर भी एक नियर टर्म टॉप बन चुका है?
नहीं, आई थिंक कॉपर का डेफिनेटली एक शॉर्ट टर्म बूम चल ही रहे एंड uh, मेरे हिसाब से ये कंटिन्यू होना चाहिए। I think Chinese driven rally अभी भी जिंक और कॉपर जो मेरा फेवरेट मेटल्स है आज भी I think zinc around 246 के आसपास इसमें खरीदारी कर सकते हैं, 250 तक भी जगह है। कॉपर में आई थिंक 830, 838 अराउंड 840 तक भी आपको अपसाइड जगह है। Anything close to 832, 833 is a buy level for copper.
Alright, तो इन डिप से भी खरीदारी करके काम करना है और शॉर्ट की सलाह फिलहाल यहाँ पर किशोर की तरफ से नहीं है। किशोर, एक फाइनल सवाल यहाँ पर एनर्जी पे, जहाँ पे crude में हमने कांस्टेंट डिक्लाइन आता हुआ देखा है, चार हफ्ते के लोज पर अब कारोबार, यहाँ पर क्या करने की राय है?
Crude में आई थिंक जो मिडल ईस्ट का टेंशन ईज हुआ उसके वजह से थोड़ा बहुत वीकनेस देखने के लिए मिला और ख़ास करके जो मिडल ईस्टर्न इफेक्ट आपको Brent पे ज़्यादा पड़ेगा and W T I is anyway जो जो स्प्रेड है डब्ल्यू टी आई Brent के बीच में वो एक्सपेंड हुआ था होता है। आई थिंक फ़िलहाल के लिए वो करेक्ट हो रहा है। आई थिंक ये जो पोजीशंस है कि जो शॉर्ट डब्ल्यू टी आई और लॉन्ग Brent जो पोजीशंस बना हुआ है, आई थिंक वो मुझे लगता है कि ये हफ्ते में एक अनवाइंड हो जाएगा because of ease of tensions. तो उसके वजह से शायद मैं जब डब्ल्यू टी आई में हल्का सा पॉजिटिविटी एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। आई थिंक यहाँ पे ऑप्शंस बेहतर बेहतर रहेगा। 6900 का जो कॉल ऑप्शन है अराउंड एक सौ सत्तर रुपये के आसपास अवेलेबल है, वो खरीदारी करके चल सकते हैं। 220 225 का टारगेट हो सकता है, स्टॉप लॉस 140 के आसपास रख सकते हैं। So I think that's a better way of trading crude at this point of time.
Okay, तो नंबर्स यहाँ पर देख लिए हमने, तो short W T I long Brent में जो पोजीशंस हैं वो यहाँ पर चेंज हो सकते हैं। तो ये हफ्ता इन दैट सेंस काफ़ी इंपॉर्टेंट रह सकता है। काफ़ी सारा इकोनॉमिक डेटा भी है, मॉनेटरी पॉलिसी मीटिंग्स भी हैं चाइना टर्की में, तो बाजार ऑफकोर्स वहाँ से भी क्यूज लेता हुआ नजर आएगा। बहुत शुक्रिया किशोर साथ जोड़ने के लिए, तमाम स्ट्रैटेजीज के लिए। एक ब्रेक का समय है, जब लौटेंगे तो बात यहाँ पर गेहूं की करेंगे क्योंकि यहाँ से काफ़ी हेडलाइंस हैं।